बच्चे और बच्चाएं लू से बच्चे और बच्चाएं तो बच्चों याद रखना गर्मियों के दिनों में धूप में न खेलें क्योंकि लू लग सकती है ठीट? ये! चलो चलो! बच्चों धूप में मत खेलना और पामी की देना याद से दादजी यह आप क्या कर रहे हो, क्या हो अगौरी को कुछ नहीं वबली, बस गौरी को छाओ में खड़ा करके उसे याद से पानी पिला रहा हूँ लू चल रही है न लू चल रही है, लू चल रही है, टीचर ने भी बोला है कि दूपने मत खेलना पिटा ऐसा किसने कहा, सुबह सुबह जाकर खेलो, तेज धूप आने से पहले और शाब को धूप धलने के बाद पर याद रहे, हलके रंग के भीले कपड़े पहनना, सर ढखके रखना हमेशा, और पानी शर्वत वगेरा पीते रहना बस यही नहीं है, हलका और पॉष्टे का हार भी जरूरी है इसमें कच्चा प्याज, सत्तू और दही जरूर शामिल हो इसके अलावा बेल का शर्वत, आम का पन्ना, फलों का जूस, नारियल का पानी भी पीना बहुत अच्छा है पर पापा तो दिन भर केत में काम करते हैं, तूप में हाँ बेटा, उसको भी समय समय पर आराम करना चाहिए, और शर्वत, शिकन जी, छाचा दी पीते रहना चाहिए देखा दादा जी, शाम हो गई है, मैं जली क्रिकेट खेलने ठीक है, लेकिन पहले पूरे बाख के कपड़े पहन के बाहर निकलना, ताकि मच्छर से बचाव हो ठीक है मा अरे, क्या हुआ, तुम सब लोग इतने उदास क्यों बैठे हो बंटी ने आ रहा, वो बिमार है, उसको लू लग गई है चाची, इसको आप गीली पट्टी क्यों लगा रही हो? लू लगने से इसका शरीर ज्यादा गरम हो गया है इसको मैं गीले कपड़े से ठंडा कर रही हूँ और साथ ही साथ ये O.R.S. का शर्बत पिला रही हूँ लेकिन जल्दी आराम ना मिला तो उसको नस्थी की हस्पताल लेके जाएंगे लेकिन तुम लोग इतने उदास की हो? ये लो बेल का शर्बत पिला चलो लू चलने का एक फाइदा तो हुआ इस गर्मी के मासम में लू से बच्चे और बच्चाएं और सुरक्षित रहें